Hello my dear friends, तो आज के एक और आपके कमाल के वीडियो में आप सभी का स्वागत है तो आज हम यहाँ पर बात करने वाले कुछ बड़िया लाप्टॉप्स के बारे में जो कि हर स्टूडेंट के पास, हर एक प्रोफेशनल के पास होने ही चाहिए इनकी जो प्राइज है, वो मार्केट में काफी जादा प्रीमियम में नहीं काऊंगा या तो काफी जादा सस्ती भी नहीं काऊंगा अच्छे कासे प्राइस टाइक पे आते हैं और काफी जादा कमाल के और इतने अच्छे बढ़िया स्पेसिफिकेशन के साथ आते है क्यों अच्छा है IT हो या प्रोफेशनल्स हो या स्टुडेंट्स हो कोडिंग हो या कोई भी एडिटिंग सॉफ्वेर हो कुछ भी हो सारी चीजे यह जो लैपटोप से वो एजली हैंडल कर सकते है और आपको लॉंग तक आपके साथ लंबे समय तक यहां पर जवर तेक सकते है तो हमार जो सबसे पहला लैपटोप इस लिस्ट में आता है वो है HP का 15 काफी अच्छा लैपटोप है इसमें आपको 15.6 इंचिस के FULL HD PLUS के काफी बढ़िया डिस्प्ले देखने को मिलती है Ryzen 5 5500U का चिपसेट है यानि कि बहुत ही ज्यादा तगड़ा परफॉर्मन्स आपको देखने को मिलता है बहुत ही ज्यादा पाउरफुल चिपसेट है आपको इसमें 8GP के RAM मिलती है 512GP की massive storage है यानि कि आपके पास यहाँ पर memory के साथ storage भी बहुत ही ज्यादा fast रहेगी और बहुत ज्यादा यहाँ पर आपको capacity में भी देखने को मिल रही है इसके साथ आपको इसमें Windows 11 out-of-the-box देखने को मिलता है सारी features इसमें आपको देखने को मिल जाते है आपको fast charging भी देखने को मिलते है यानि कि आपका laptop सबसे तेजी से आपको चार्ज होगा और चिर्फ और चिर्फ यह आपको देखने को मिलता है almost same specifications है वह 15.6 inches की Full HD Plus की display है आपको इसमें यहापर Ryzen का वही chipset देखने को मिलता है Ryzen 5 का chipset है plus यहापर आपको 8 GB की RAM मिलते है 512 SSD देखने को मिलते है same almost वही specifications है यहापको एक और चीज़ देखने को मिलते है वह है 2 साल की warranty और Windows 11 के साथ exclusively Microsoft Office का support यह बहुत जादा important चीज़ है आपको 2 years का warranty support भी मिल रहा है और बाकी सारी चीज़े भी आपको bundled up की जारी है Lenovo के साथ और इसकी साथ इसकी जो price निकल गाती है वो है 48,000 rupees one and only इसकी बिलिंग description में यह भी powerful laptop है editing, coding, सारी heavy से heavy task आपके easily आपर यह handle कर सकता है so please do check out, link in the description और subscribe करना बिल्कुल मत बूलियाजगा है Tech Revolve channel को और आगे और भी laptop से video चोड़ कर बिल्कुल मज़ाए इस list में हमारा 3rd laptop आता है Honor का magic book इस list में थोड़ा surprising है बट बहुत ज़ादा effective है क्यों चलिए बात करते है यहाँ आपको 14-inch इसके display देखने को मिलती है बट यह display नॉर्मल डिस्प्ले नहीं है यह एक eye protective display है यानि कि अगर आप इसको night में भी use करते हो तो दिन भर भी use करते हो तो आपके आपको को ज़्यादा तकलिफ नहीं होगी और यहाँ पर specifically eye protective display यह technology का use किया गया है ओनर के तरू तो बहुत ही ज़्याद अच्छा display है प्लस आपको इसमें आपर जो i5 10th generation का chipset मिलता है काफी अच्छे cores देखने को मिलते है बहुत ही ज़्यादा productive है बहुत ही ज़्यादा fast है और इसकी जो mega boost frequency वह भी मुझे बहुत ज़्यादा अच्छी लगी इसलिए मैंने इसको 3rd number पे रखा है साथ ही मैं आपको इसमें 8gb के RAM का support देखने को मिलता है 512gb की SSD है तो दोनों में आपको जो speed यहाँ पर देखने को मिलते है read and write speed प्लस यहाँ पर multitasking speed बहुत ही ज़्यादा amazing है तो यह भी एक plus one factor है साथ ही मैं इसमें आपको windows 11 exclusively देखने को मिलता है प्लस यहाँ पर आपको fast charging का support देखने को मिलता है वह भी type C port के साथ so this is something amazing feature that I liked it and definitely मैं अभी तक कहते आ रहाँ कि type C ही हमारा future होने वाला है साथ ही मैं इसमें आपको यहाँ आपको यहाँ आपको यहाँ आपको यहाँ मेटल बोडी देखने को मिलता है तो premiumness आपको यह भर के देखने को मिलगी और यह सिर्फ और सिफ आपको देखने को मालगा फजब देखने को मिलगी आपको यहाँ आपको यहाँ आपको यहाँ यहाँ राची ओटेखने को मालगा